ये B.Sc जो स्टूडेंट कर रहे हैं सेमेस्टर वाइज, तो B.Sc Semester थर्ड का डिटेल सिलेबस है और यूजीसी के अकॉर्डिंग ये सिलेबस लगभग सभी यूनिवर्सिटी में सेम रहता है, सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं, बट ये पर्टिकुलर लखनऊ यूनिवर्सिटी का सिलेबस है। और अभी आप लोगों के एग्ज़ाम बिल्कुल स्टार्ट होने वाले हैं, तो एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पहले अगर डिटेल सिलेबस के बारे में आप लोग जान लीजिए तो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी आपकी अच्छी हो जाएगी। और इस सिलेबस को मैं प्रॉपरली डिफाइन भी करूँगा और साथ साथ में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको भी मैं बताता रहूँगा कि कहाँ कहाँ से किस टाइप के क्वेश्चन बनने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो उन क्वेश्चंस पर अगर आप लोग ज़्यादा फोकस कीजिएगा तो आपके मार्क्स भी अच्छे आने के चांसेस रहते हैं। तो जो आपका B.Sc third semester है बॉटनी का ये है, इसके बाद मैं जूलॉजी का भी सिलेबस डिटेल लेके आऊँगा। तो जो ये पेपर है आपका plant taxonomy, development and reproduction, तो इसकी इसमें जो आपका चार यूनिट हैं इसकी, तो इसमें आपको यूनिट वाइज जो सिलेबस है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये आपकी फर्स्ट यूनिट है। तो फर्स्ट यूनिट में देखिएगा क्या क्या है। पहला है systematics, principle of classification, nomenclature, comparative study of different classification, Linnaeus, Bentham and Hooker, herbarium and botanical garden. देखिए पहले इसी के बारे में यहाँ तक ही हम लोग मैं आपको बता रहा हूँ कि कौन-कौन सी चीज़ें कहाँ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट तो ये आ जाता है कि जो क्लासिफिकेशन का सिस्टम है उसके बारे में पूछा जा सकता है। तो जो क्लासिफिकेशन जैसे लीनियस ने दिया, बेंथम ने दिया, बेन और हुकर ने दिया, तो इनका जो क्लासिफिकेशन है नेचुरल या आर्टिफिशियल, आप लोग जब थ्योरी में स्टडी करेंगे तो वो उन उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं कि बेंथम एंड हुकर के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन को डिफाइन कीजिए या लीनियस के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन क्या है। तो वहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। जैसे कैरोलस लीनियस ने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर दिया था, तो यहाँ से क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद में कुछ टेक्निक आती हैं, जैसे हर्बेरियम, डिफरेंट टाइप के प्लांट्स को आप लोग इसमें कलेक्ट करते हैं, और बॉटनिकल गार्डन। और बॉटनिकल गार्डन में जैसे यूपी में हो गया एनबीआरआई, इंडिया में कलकत्ता में सबसे बड़ा है, ठीक है, रॉयल बॉटनिकल गार्डन। तो इस टाइप के बॉटनिकल गार्डन से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं उनके प्लेस से पर्टिकुलर। इसके बाद में आगे की ओर प्रोसीड करते हैं और मैं देखिए बहुत डिटेल में तो नहीं बता पाऊँगा क्योंकि उसके लिए तो बहुत ही चाहिए, लेकिन जो जो मेन मेन जहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं वहाँ से मैं रिलेटेड आपको कुछ चीज़ें बता सकता हूँ।
अब बेटा ये आपको यहाँ पर सारी डाइकॉट फैमिली यानी जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट हैं उनके बारे में आपको डिटेल में स्टडी करनी है। और ये आपको मालूम ही होगा कि एंजियोस्पर्मिक प्लांट वो होते हैं जो फ्लावरिंग प्लांट है। मॉडर्न आजकल के जो इसमें सबसे ज़्यादा प्लांट है वो एंजियोस्पर्म है। तो एंजियोस्पर्म को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, डाइकॉट और मोनोकॉट। तो बहुत से प्लांट हैं मिलियंस में, उनको अलग अलग फैमिली में रखा गया। तो जो आपको फैमिली में स्टडी करना है, जो जो फैमिली है, तो ये आपकी डाइकॉट फैमिली है और ये नीचे जो आपकी दी गई हैं ये आपकी चार मोनोकॉट फैमिली हैं। अब देखिए फैमिली तो बहुत दी गई हैं, बट कौन कौन सी फैमिली इंपॉर्टेंट है जहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, उन पर ध्यान दीजिएगा। जैसे एस्टेरेसी हो गई, ब्रेसिकेसी हो गई, उसके बाद में कुकुरबिटेसी हो गई, मालवेसी हो गई, इसके बाद में पैप्लियोनेसी, रेनेनकुलेसी, सोलोनेसी, ठीक है, ये कुछ ऐसी फैमिली इंपॉर्टेंट हैं जहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। मोनोकाट में देख दिया जाए तो लिलिएसी और पोएसी बहुत इंपॉर्टेंट फैमिली है। तो इन फैमिली को अगर देखा जाए one two three four five six seven eight nine, nine family को आप पहले अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर लेंगे। अब यहाँ से क्वेश्चन किस टाइप के आएंगे इन पर आपको ध्यान देना। देखिए फैमिली में जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो बेटा फ्लोरल फार्मूला और फ्लोरल डायग्राम से बनता है। आपको इन सारी फैमिली के फ्लोरल फार्मूला और डायग्राम आपको मालूम होने चाहिए। और एक मैं वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा जहाँ पर बहुत सी सारी फैमिली को मैंने एक ही क्या कहते हैं पेज पर कलेक्ट कर रखा है, तो उससे मैं फ़ोटो आपको अपलोड कर लूँगा, तो आप उनसे नोट्स बना सकते हैं। मतलब जैसे सेम पेज पर ही मैंने, जैसे सपोज that इधर मैंने फैमिली लिखी, फिर इस, इसके बाद में फ्लोरल फार्मूला, फिर फ्लोरल डायग्राम, फिर इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस, उसके बाद में जैसे फ्लावर से रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टी। तो इस तरीके से अगर आप बना बना के करेंगे, यहाँ पर आप फर्स्ट फैमिली डाल दीजिएगा, जैसे मान लीजिए लिखी है एस्टेरेसी, फिर ब्रेसिकेसी, सोलोनेसी। तो आप जब एक ही पेज पर इन सारी चीज़ों को बेटा ले आएंगे तो आपको बहुत ईजी हो जाएगा लर्न करना, आप कंफ्यूज भी नहीं होगे, क्योंकि इतनी सारी फैमिली है, इन सारी फैमिली के बारे में आप जब भी स्टडी करोगे तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी आपको, कन्फ्यूज़न ज़्यादा रहता है। इसके बाद इनसे, इन फैमिली से रिलेटेड इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस भी पूछे जाते हैं, प्लांट भी पूछे जाते हैं कि ये प्लांट किस फैमिली का है, ठीक है, और करेक्टर भी। अच्छा, अगर पूरी फैमिली बेटा आ जाएगी तो आपको ऊपर से लिखना होता है, मतलब जैसे इन्फ्लोरेसेंस हो गया, स्टेम हो गया, उसके बाद में फ्लावर के करेक्टर हो गए, मतलब कैलिक्स, करोला, एंडोसियम, गाइनोशियम, उसके बाद फ्रूट कैसा होता है, इन्फ्लोरेसेंस कैसा है, फ्लावर फ्लोरल करेक्टर क्या है, फ्लोरल डायग्राम क्या है, तो ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर देनी पड़ती हैं। तो ये तो पूरा आपको यूनिट फर्स्ट से रिलेटेड मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी। इसके बाद अब आगे बढ़ते हैं यूनिट सेकंड की तरफ।
यूनिट सेकंड और थर्ड पर फोकस करते हैं। देखिए जो यूनिट सेकंड है, अब देखिए पेपर की प्लानिंग जब आप कीजिएगा, जैसे आपके पेपर में वन सेकेंड थर्ड फोर्थ चार यूनिट ना, आपको फर्स्ट यूनिट वेरी टिपिकल लग रही है, लेकिन बाद की तीन यूनिट आपको ईजी लग रही हैं, तो आप पहले बेटा इन तीन यूनिट को प्रिपेयर कीजिए, ठीक है। कम से कम मैं ये नहीं कहता हूँ कि अगर मान लीजिए हंड्रेड मार्क्स का पेपर आपका होगा, हाँ इस बार ये थ्योरेटिकल पेपर आएगा, ये एमसीक्यू नहीं होगा, तो ध्यान रखिएगा, आपको लिखना होगा। तो ठीक है, ओके, जो आपकी फर्स्ट यूनिट है वो मेजर यूनिट है, मान लीजिए ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, बट मान लीजिए अगर इससे थर्टी फाइव क्वेश्चन आएंगे बेटा, तो थर्टी फाइव मार्क्स के, तो नीचे वाली तीन यूनिट से सिक्सटी फाइव तो हुआ, और ये ईजी है, आप पहले इसको हिट करो। जब आप ये लर्न कर लोगे, कॉन्फिडेंस आ जाएगा, तब ऊपर वाली पर जाइए, तो कम से कम इतने मार्क्स तो आपके सिक्योर हो जाएंगे। ये तरीका होता है अच्छे मार्क्स ऑब्टेन करने का। तो एक मिनट इसको हटा देते हैं, फिर उसके बाद आपको एक एक चीज़ बताता हूँ। ठीक है, तो देखिए इसमें क्या है, यूनिट नंबर सेकंड में general morphology and development of floral organ. Okay, जो फ्लोरल ऑर्गन है कैलिक्स, करोला, एंडोसियम, गाइनोसियम, उनके फंक्शन कितने टाइप के हैं, उनकी कंडीशन, वो सारी आपको स्टडी करनी है। जैसे एंड्रोसियम कैसा, सिंजीनीसियस हो गया, ठीक है, साइनेंड्रस हो गया, गाइनोशियम कैसा है, करोला कैसा है, एस्टिवेशन करोला के कैसे हैं, ये सारी स्टडी करनी है। उसके बाद रूट और शूट ट्रांजिशन आपको पढ़ना है। प्लांट मॉडिफिकेशन, प्लांट मॉडिफिकेशन में मतलब समझिए जैसे कुछ स्टेम है जो रूट की तरह वर्क करते हैं, कुछ रूट हैं जो स्टेम की तरह वर्क करते हैं, कुछ लीव्स हैं जो स्टेम की तरह वर्क करते हैं, ये मॉडिफिकेशन। और इन्हीं से रिलेटेड जो ये तीनों टर्म दिए गए हैं, phylloclade, phyllode, cladode, that is very very important. Most of the competition बेटा नीट में या जो भी कंपटीशन है उसमें बहुत ज़्यादा ये मॉडिफिकेशन पूछे जाते हैं, इनको आप मत छोड़िएगा। 99% क्वेश्चन यहाँ से आपका जरूर एक फंसेगा, ठीक है। मैं एक्सपेक्टेड बता रहा हूँ, पढ़िएगा आप सब, लेकिन जो मैं बता रहा हूँ एक बार ज़रूर आप प्रिपेयर करके जाइएगा, होपफुली आपको क्वेश्चन मिलेगा ज़रूर। इसके बाद यूनिट नंबर थर्ड की ओर हम लोग देखते हैं। देखिए सेकंड यूनिट आपकी ईजी हो गई ना, मैंने कहा था ना आपकी ये ईजी है, बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है आपको, तो आप पहले सेकंड को प्रिपेयर कीजिए। इसके बाद आ जाता है यूनिट नंबर थर्ड, ठीक है। यहाँ पर आप देखिएगा क्या है, मेरिस्टेम। देखिए मेरिस्टेम का मतलब क्या होता है, जो डिवीजन होने वाली टिश्यू है। तो यहाँ पूरा अल्टीमेटली ये टिश्यू सिस्टम से रिलेटेड यूनिट है, सारी टिश्यू के बारे में आपको स्टडी करनी है। जैसे रूट हो गया, एपिकल मेरिस्टम, एपिकल का मेरिस्टम का मतलब हो गया जैसे ये आपका स्टेम है तो यहाँ पर की रूट एपेक्स और सूट एपेक्स की जो सेल है, ठीक है, सूट एपिकल मेरिस्टम हो गया, ग्रोथ हो गया, डिफ्रेंसिएशन हो गया रूट स्टेम और लीफ का, कैम्बियम हो गया, टिश्यू डिफ्रेंसिएशन हो गया और secondary growth and its anomalies. अब देखिए इसमें से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कौन कौन से क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आने के चांसेस रहते हैं। देखिए इस यूनिट में अगर सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन कोई है तो वो सेकेंडरी ग्रोथ और उससे रिलेटेड एबनॉर्मेलिटीज़ हैं, इसी को एनामलीज बोलते हैं। एनामलीज का मतलब हो गया, जैसे सेकेंडरी ग्रोथ का मतलब क्या होता है, जो प्लांट होता है वो मोटाई में ग्रो करता है, लेकिन कुछ ऐसे प्लांट हैं बेटा जो प्रॉपर सेकेंडरी ग्रोथ के मैकेनिज्म है उसको फॉलो नहीं करते हैं, जैसे बोगनविला हो गया, ठीक है, इन ये ऐसे प्लांट ड्रेसिएना हो गया या ठीक, हाँ ड्रेसिएना, ये आपके सिलेबस में होंगे, इनमें देखिएगा जो नॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ है उससे हट के इनमें ग्रोथ होती है सेकंड, ठीक है, तो इस एनोमलीज से जरूर क्वेश्चन आता है। इसके बाद में जो आपकी सूट एपिकल और रूट एपिकल से रिलेटेड थ्योरी है, जैसे आइंस्टीन थ्योरी हो गई, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इस तरीके से टिश्यू सिस्टम से पूछे जा सकते हैं, सिंपल टिश्यू कौन है, collenchyma, parenchyma, sclerenchyma, complex tissue, xylem, phloem, उनसे रिलेटेड, ठीक है, वेस्कुलर बंडल से पूछा जा सकता है। तो ये चीज़ें यहाँ पर हैं आपकी, तो इनको प्रिपेयर करके जाएगा। ये भी बेटा ईजी यूनिट है आपकी, बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है। अब लास्ट यूनिट की बात कर लेते हैं। जो आपकी लास्ट यूनिट है, ये चारों यूनिट में सबसे इंपॉर्टेंट है, मैं पहले बता दे रहा हूँ, और बहुत ईजी है। इसमें पहला तो क्या है, रिप्रोडक्शन, यानी जो फ्लावर में एंड्रोसियम और गायनोशियम है उनके आपस में जो पॉलिनेशन और पॉलिनेशन के बाद में रिप्रोडक्शन होता है उससे रिलेटेड। तो उसी से रिलेटेड पहले तो मेल और फीमेल गैमेटोफाइट का स्ट्रक्चर के बारे में, जैसे फ्लावर है, फ्लावर में मेल क्या है, एंथर, एंथर के अंदर पॉलन ग्रेन, पॉलन ग्रेन से मेल गैमेट कैसे बनेंगे, यहाँ तक का पूरा माइक्रोस्पोरोजेनेसिस है, उसके बारे में आपको स्टडी करनी है, ठीक है, माइक्रो गैमेट कैसे बनेंगे। फिर मेगा गैमे, मेगा स्पोरोजेनेसिस या मेगा गैमेटोजेनेसिस में आपको स्टडी क्या करनी है, गाइनोशियम। गाइनोशियम के अंदर जो आपका तीन पार्ट होते हैं, स्टाइल, स्टिग्मा, ओवरी। ओवरी के अंदर आपका क्या होता है, एम्ब्रियोसेक, एम्ब्रियोसेक, ठीक है। तो एम्ब्रियोसेक का फॉर्मेशन मेगास्पोर मदर सेल से कैसे हो रहा है, ठीक है, चार बनती हैं, जब आप थ्योरी पढ़ोगे, मैं थोड़ा बहुत बता दे रहा हूँ, तो एक फंक्शनल रहती है, ठीक है। तो वो एम्ब्रियोसेक कैसे बनना, एम्ब्रियोसेक के अंदर एंटीपोडल सिनर्जिड्स और सेकेंडरी न्यूक्लियस होते हैं। तो एंजियोस्पर्म में ट्रिपल फ्यूज़न और डबल फर्टिलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत यूनिक क्वेश्चन आता है ये, इसको आप देख लीजिएगा। तो ये पूरा डेवलपमेंट आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है। पैलिनोलॉजी आपसे यहाँ पर क्वेश्चन बनेगा।
इसके बाद में viability and germination of pollen grain, कि पॉलन ग्रेन अलग अलग जैसे प्लांट के पॉलन ग्रेन कितनी देर तक वायबल रहते हैं, मतलब ज़िंदा रहते हैं। जैसे मान लीजिए कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिनके पॉलन ग्रेन तीस मिनट बाद ही बेकार हो जाएंगे जब वो प्लांट से हटेंगे, कुछ के पॉलन ग्रेन महीनों तक रखे रहते हैं, वायबल रहते हैं, ठीक है। फिर embryo sac, one of the most important बेटा, टाइप ऑफ एम्ब्रियो सेक बहुत पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये आप ज़रूर देख लीजिएगा। इसके बाद उनका डेवलपमेंट, और फिर देखिए मैंने आपको अभी बताया था ना कि डबल फर्टिलाइजेशन, ये देखिए आ गया, डबल फर्टिलाइजेशन वेरी इंपॉर्टेंट, पढ़ के जाइएगा क्या होता है, ठीक है। इंडोस्पर्म का डेवलपमेंट कैसा होता है, इसके मार्फोलॉजिकल नेचर, एम्ब्रियोजेनी कैसा होता है, जैसे मोनोकॉट डाइकॉट में जो एम्ब्रियो बनते हैं उनका क्या है, और एपोमिक्सिस, यहाँ पर ये जो दो टर्म हैं मैं अभी बता दे रहा हूँ, एक एपोमिक्सिस है और दूसरा इसी के नीचे दिया गया है पॉलीएम्ब्रायोनी, ये आप देख रहे होंगे, एक apomixis polyembryony, very important, short question जरूर आता है, one hundred one percent. Apomixis का मतलब होता है कि विदाउट फर्टिलाइजेशन सीड का फॉर्मेशन, और पॉलीएम्ब्रायोनी का मतलब होता है जैसे नींबू में देखिएगा एक से ज़्यादा एम्ब्रियो होते हैं, ठीक है, तो उसको पॉलीएम्ब्रायोनी बोलते हैं। अच्छा, एपोमिक्सिस ये हो गया, और इसमें आपका पार्थिनोकार्पी भी आता है, पार्थिनोकार्पी भी एक टर्म है जिसमें फ्रूट बनता है विदाउट फर्टिलाइजेशन, ठीक है, तो उससे रिलेटेड ये सारी चीज़ें हैं। तो सारी चीज़ें बेटा मैंने यहाँ पर लगभग डिफाइन कर दी आपके इस पेपर से रिलेटेड, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहीं से भी क्या बन सकते हैं। आप लोग अच्छी तरीके से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं सिलेबस का, क्योंकि विदाउट सिलेबस प्रिपरेशन का कोई मीन नहीं रह जाता है, कोई मतलब नहीं रह जाता है। आप सिलेबस अच्छी तरीके से देख लीजिए, ठीक है। ये पूरा सिलेबस दिया गया है और मैं धीरे धीरे स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं, मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, तो स्क्रीनशॉट आप लोग लेके सिलेबस को प्रॉपर तरीके से जब आप लोग स्टडी करोगे तो आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी रहेगी। और ये सारी बुक्स दी गई हैं, बुक्स को लेकर बच्चे बहुत परेशान रहते हैं, सर किससे स्टडी करें, ठीक है। तो जो बुक आप मिल जाए, जैसे यहाँ पर जो ये महेश्वरी सर की बुक है बहुत अच्छी है, इसे आप स्टडी कर सकते हो, जो एट नंबर पर दिए गए हैं, ठीक है। और Yash Chand publication, McGraw Hill publication, देखिए बहुत अच्छा पब्लिकेशन है ये है, ठीक है। तो अच्छे ऑथर से, चाहे अपने इंडिया के ऑथर हो गए या फॉरेन हो गए, आप बुक अच्छी अगर कंसल्ट करोगे बेटा तो कभी भी आपको कंटेंट इधर के लिए इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं होगी। ये सारी इंटरनेट की साइट्स भी दी गई हैं, मैं सारी चीज़ें अवेलेबल करा दे रहा हूँ जहाँ से आप इन चीज़ों को अच्छी तरीके से कलेक्ट कर सकते हो। अच्छा, अब प्रैक्टिकल रिलेटेड बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न रहता है कि सर थर्ड सेमेस्टर में जो प्रैक्टिकल है, तो यहाँ पर प्रैक्टिकल रिलेटेड भी मैं चीज़ें आपको बता दे रहा हूँ।
ये पहली बात तो जो टैक्सोनॉमिक जो प्रैक्टिकल रिलेटेड आपसे पूछा जा सकता है, यहाँ पर ये सारे प्लांट दिए गए हैं और प्लांट से रिलेटेड आपका क्लासिफिकेशन या प्लांट को लेके आपका फ्लोरल करेक्टर जैसे है ना, फ्लोरल आइडेंटिफिकेशन, उससे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है प्लांट में। उसके बाद में study the of diversity of leaf shape size के बारे में पूछा जा सकता है। मोनोपोडियल सिम्पोडियल ब्रांचिंग के बारे में, फ्रूट की मार्फोलॉजी के बारे में आपसे पूछ सकते हैं। इन्फ्लोरेसेंस क्या है, फ्लावर की स्टडी और स्पेसिमेन प्रिपेयर करके पूछ सकते हैं। ओव्यूल, टाइप ऑफ ओव्यूल आपको फोटोग्राफ से रख के पूछ देंगे। और टाइप ऑफ ओव्यूल देखिए दिए भी गए हैं, एनाट्रोपस, आर्थोट्रोपस, एम्फीट्रोपस, कैमाइलोट्रोपस। इसके बाद में जो आपके रूट स्टेम लीफ से रिलेटेड मॉडिफिकेशन है या इन्फ्लोरेसेंस है उसके बारे में भी आपसे प्रैक्टिकल में पूछा जा सकता है। अब आ जाते हैं प्लांट एनाटॉमी। देखिए प्रैक्टिकल में भी चार यूनिट हैं जैसे थ्योरी में है। प्लांट एनाटॉमी में जो एबनॉर्मल आपकी सेकेंडरी थिकनेस है, जिसे मैंने बताया ना सेकेंडरी ग्रोथ, बिग्नोनिया, ड्रेसियाना, बोरविया, इनसे रिलेटेड कोई भी स्पेसिमेन रख देंगे, पूछेंगे आप क्या इनमें एबनॉर्मेलिटीज़ है। मोनोकॉट डाइकॉट की सेक्शनिंग आ सकती, कटिंग, स्लाइड प्रिपरेशन, ठीक है। स्टडी डाइकॉट और मोनोकॉट लीफ की स्टडी आपसे पूछ सकते हैं कि उसका सेक्शन काट के माइक्रोस्कोप में देखिए। स्टोमेटा का स्ट्रक्चर बहुत ही ईजी है, पत्ती की पील निकाल के माइक्रोस्कोप में देख लो, आपको स्टोमेटा दिख जाएंगे। इसके बाद में आपकी रिप्रोडक्टिव बॉटनी से क्वेश्चन आ सकता है, जैसे एंथर, माइक्रोस्पोरेंजिया या पॉलन ग्रेन का जर्मिनेशन, बहुत ईजी है। पॉलन ग्रेन का जर्मिनेशन के लिए फ्लावर को पॉलन निकालिए, डस्टिंग कीजिए स्लाइड पर, उस पर सुक्रोज डालिए, ट्वेंटी मिनट बाद आप देख लीजिएगा पॉलन ट्यूब आपसे निकलती हुई दिखाई पड़ेगी। ओव्यूल का स्ट्रक्चर हो सकता है। इसके बाद में आपसे एम्ब्रियो डेवलपमेंट पूछा जा सकता है। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में कटिंग, बडिंग या ग्राफ्टिंग से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन आ सकते हैं। सीड जर्मिनेशन से रिलेटेड है। इसके बाद पॉलन मॉर्फोलॉजी, जैसे हिबिस्कस, ये सारे प्लांट दिए गए, इनकी आपसे मॉर्फोलॉजी पूछ सकते हैं कैसे पॉलन ग्रेन है। और पॉलन वाइबिलिटी परसेंटेज या पॉलन जर्मिनेशन जो मैंने अभी बताया पूछा जा सकता है इसके परसेंटेज के बारे में। जैसे पॉलन ग्रेन दे देंगे कितने वाइबल हैं या उनका जर्मिनेशन टाइम क्या है, तो आपको ये प्रैक्टिकल से फाइंड आउट करना है जो आपको लैब में कराया गया होगा। ये प्रैक्टिकल बुक्स आपको दी गई हैं, आप इन स्क्रीनशॉट देख लेके, प्रैक्टिकल भी, भी मैसूरी सर की आती है और भी राइटर हैं, आप देख सकते हैं। और सजेस्टेड जो रीडिंग बुक्स हैं अधिकांश यहाँ पर सिंह पांडे जैन की आपको मिल जाएगी। ये है, बहुत अच्छी बुक है इनकी, मेरे पास है, ठीक है, तो आप इससे भी स्टडी कर सकते हैं। तो बच्चों अगर वीडियो आपको ये ठीक लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, आपको लगता है कि सारी इन्फॉर्मेशन दी गई हैं, तो प्लीज़ वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुंचाइए। लगभग सारी यूनिवर्सिटी में सेम सिलेबस है प्रैक्टिकल का और थ्योरी का, तो आप अच्छी तरीके से अपनी प्रिपरेशन कीजिएगा। और होपफुली मैं इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन सीरीज भी लेके आऊँगा, मेरे आने वाले वीडियो में आप लोग इसको देखेंगे। तो thank you.